नमस्कार, आप देख रहे हैं News 24, मैं हूं विपनेश माथुर और इस वक्त की बड़ी खबर का रुख करते हैं। एक तरफ उत्तराखंड के हल्द्वानी में 5000 घरों को आज सुप्रीम कोर्ट से राहत मिली है और उधर सुप्रीम कोर्ट ने बुलडोजर कार्रवाई के हाई कोर्ट के फैसले पर रोक लगा दी है। ये दो बड़ी खबरें और दूसरी तरफ कंझावला केस के खिलाफ पीड़िता के परिजन सड़क पर प्रदर्शन करने उतरे उतरे हैं। देख सकते हैं आप, अंजलि के लिए इंसाफ की लगातार मांग हो रही है। इंसाफ की मांग दिल्ली में और उधर हल्द्वानी में राहत है लोगों के लिए। हाई कोर्ट के फैसले को अभी स्टे कर दिया है, रोक दिया है सुप्रीम कोर्ट ने, क्योंकि ये रेलवे की जमीन थी। रेलवे ने कहा जो दोनों तरफ लोगों ने अतिक्रमण किया है, अपने घर बनाए हैं, उसको हटाने का आदेश हाईकोर्ट की तरफ से दिया गया था। तो आज सुप्रीम कोर्ट से इन सभी तकरीबन इनकी संख्या पचास हजार बताई जा रही है, जो कि पचास से साठ सालों से भी ज्यादा यहाँ पर रह रहे थे। इनके आगे घर की एक बड़ी परेशानी थी, आशियाने की बड़ी परेशानी थी। ये लोग जाएंगे तो जाएंगे कहाँ, इनके पास डॉक्यूमेंट भी पूरे हैं, इनका ये कहना है, उसके बावजूद भी इनको हटाया जा रहा है। तो अभी सुप्रीम कोर्ट ने बड़ी राहत देते हुए आदेश पर रोक लगा दी है। और इसी पहली बड़ी खबर का रुख कर लेते हैं। हल्द्वानी में फिलहाल बुलडोजर कार्रवाई नहीं होगी, यही है बड़ी खबर। सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट के आदेश पर रोक लगाई। हाई कोर्ट का रेलवे और राज्य सरकार को नोटिस भी हुआ है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि यहां एक मानवीय पहलू भी दिखाई दे रहा है, उसको इग्नोर नहीं किया जा सकता। जमीन भले ही आपकी हो, लेकिन पुनर्वास योजना होनी चाहिए थी। ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि ये लोग कहाँ जाएंगे अगर आप इनके इतनी कड़कड़ाती ठंड में आप इनके घर छीन लेंगे, इनकी छत छीन लेंगे, तो ये लोग कहाँ जाएंगे। इससे पहले आपको पुनर्वास की जिम्मेदारी भी लेनी है, इनका पुनर्वास भी कराना है, इनको छत देनी है। तो सात फरवरी को इस मामले की अगली सुनवाई होगी। फिलहाल सुप्रीम कोर्ट ने, देश की सर्वोच्च अदालत ने इन सभी महिलाओं को, जो कि कल से ही बहुत ज्यादा परेशान हैं, आंखों में आंसू हैं, आशियाना उजड़ने का इनको डर था, उस पर सुप्रीम कोर्ट ने राहत देते हुए हाई कोर्ट के फैसले को रोक दिया है और रेलवे और राज्य सरकार को नोटिस भी जारी किया गया है। अब देखते हैं रेलवे और राज्य सरकार क्या कहते हैं। हालांकि सीएम ने कहा है कि जैसा कि कोर्ट का आदेश होगा हम उसी तरीके से एक्शन लेंगे। तो जैसे ही सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया, लोगों के चेहरे पर हमने मुस्कान देखी। ये दो तस्वीरें आपके सामने, हाई कोर्ट के फैसले पर रोक, रेलवे और राज्य सरकार को सुप्रीम कोर्ट की तरफ से नोटिस जारी कर दिया गया है। उत्तराखंड सीएम ने क्या कुछ कहा है, सुनिए।
आराम से, आराम से।
देखिए, उस प्रकरण में हमने पहले ही कहा था, चूँकि वो रेलवे की भूमि है और रेल रेल विभाग माननीय हाई कोर्ट में और माननीय उच्च न्यायालय में जो भी उनका फैसला, जो भी उनका मुकदमा था वो चल रहा था। और राज्य सरकार की तरफ से हमने पहले ही कहा है कि जो भी न्यायालय का आदेश होगा हम उसके अनुरूप आगे कार्रवाई करेंगे।
ठीक है, प्लीज।
तो ये राहत तो लोगों को मिल गई है। मेरे दो सहयोगी इस वक्त मौजूद हैं, हल्द्वानी से दीपक दुबे और सुप्रीम कोर्ट से दिल्ली से मेरे साथ प्रभाकर मिश्रा मौजूद हैं। प्रभाकर, ये आदेश के साथ साथ राहत तो लोगों को मिल गई है और जो रेलवे और राज्य सरकार को नोटिस जारी किया गया है उसमें क्या सुप्रीम कोर्ट ने मांगा है, क्या पूछा है, क्या जवाब देना है दोनों को?
देखिए, पहली बात तो ये है कि जमीन के स्वामित्व को लेकर के मसला है। स्वामित्व में दोनों दावेदार हैं, राज्य सरकार भी है और रेलवे भी है। और दूसरा, तीसरा पहलू ये भी कि जो लोग वहाँ पर जिन्हें हटाने की बात हो रही है, जिन पर ये आरोप है कि जिन्होंने ज़मीन पर अतिक्रमण किया है, उनका दावा भी है कि वो अतिक्रमण उन्होंने किया है, वो उनकी ज़मीन है। सामान्यतया ऐसे मामले जब सुप्रीम कोर्ट आते हैं तो ये आरोप होता है, जब इस तरह का अतिक्रमण हटाने का जब की जो कार्रवाई होती है और उसके खिलाफ जब मामला अदालतों में जाता है तो अदालत यही कहती है कि पहले इन्हें इनका पुनर्वास करो और फिर हटाने की कार्रवाई करो। यहाँ पर भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जो लोग 60 साल 70 साल से रह रहे हों, उनके पुनर्वास की व्यवस्था के बगैर आप किस तरह से उन्हें हटा सकते हैं। इस पर रेलवे की तरफ से जो बात कही गई थी वो बहुत महत्वपूर्ण है। वो ये कि दरअसल जो लोग जिन्हें हटाने की बात हो रही है, जो उन्होंने अतिक्रमण किया है, उनका दावा ये है कि ये ज़मीन उनकी है और चूंकि उन्होंने कभी पुनर्वास के लिए कहा ही नहीं, इसलिए सरकार ने इस पर विचार किया ही नहीं। तो ये बाकी मामलों से अलग मामला है, पहली बात। दूसरी बात यह भी महत्वपूर्ण है कि यहाँ पर अतिक्रमण जिस जमीन की बात हो रही है वहां पर केवल इंसानी बस्तियां ही नहीं हैं। पिछले 60 साल 70 साल में वहां पर मंदिर भी हैं, मस्जिदें भी हैं, स्कूल भी है, कॉलेज भी है, सरकारी कार्यालय भी है। ये अपने आप में एक अनूठा मामला है कि अवैध जमीन पर लोगों ने अवैध कब्जा तो किया ही किया, सरकारों ने भी किया, और जहां पर पीढ़ियां गुजर गईं, जहां के स्कूल से पढ़ने के बाद लोग अलग-अलग संस्थानों में नौकरी करने लगे, आज अचानक पता चलता है कि जिन जिस स्कूल से उन्होंने डिग्री ली थी, जहां से पढ़ाई की थी, दरअसल वो स्कूल भी अवैध था। ये अपने आप में ऐसा बहुत कम होता है जो सुनने में मिला है। तो ये आ, जब सुनवाई शुरू हुई तो कोर्ट ने एक बात कही थी कि एक एक ऐसा मसला है जिसमें मानवीय पहलू भी इन्वॉल्व है और इसलिए इस मसले का समाधान भी उसी तरह से निकाला जाना चाहिए। तो सुप्रीम कोर्ट ने फिलहाल एक महीने के लिए, यानी कि अगली सुनवाई जो 7 फरवरी को होनी है, उसके पहले हाईकोर्ट के आदेश पर रोक लगा दिया है। रोक लगाने का मतलब यही है कि जो हल्द्वानी में उस जगह पर लोग जो उद्वेलित थे, जो नाराज थे, जो दुखी थे, जो पीड़ित थे, जिन्हें लगता था कि इस जाड़े में, इस ठंड में अगर उन्हें विस्थापित किया जाता है, उनके उनके घर पर बुलडोजर की कार्रवाई होती है, तो वो कहाँ रहेंगे? जाहिर सी बात है, अगर आप भी सोच कर देखिए, मैदानी इलाके में हम लोग हैं जहाँ पर इतनी ठंड लगती है, तो हल्द्वानी की हम बात कर रहे हैं, उत्तराखंड की बात कर रहे हैं, जहाँ पर टेम्परेचर इतना कम होता है, तो वहाँ उनकी मुश्किलें समझी जा सकती थी। तो हम सवेरे जब बात कर रहे थे तो हम कह, यही बात कह रहे थे कि सुप्रीम कोर्ट में जैसे ही मामला आएगा, यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट प्रत्येक मामले के कई पहलू होते हैं, उसमें एक कानूनी पहलू तो ये है कि जमीन पे अतिक्रमण हुआ है, उसके दावे अलग-अलग हैं, अपने अपने तरफ से लोग दावे करेंगे। लेकिन इसका मानवीय पहलू भी है कि पिछले छह साल, साठ साल, सत्तर साल से लोग जो वहां रह रहे हैं उन्हें हटना है। उन पर आरोप है कि उन्होंने जमीन का अतिक्रमण किया है।
जी।
तो पहले ही एक सवाल तो मैं, मैं आम आदमी की तरफ से ये सवाल पूछता हूं कि पिछले साठ साल, सत्तर साल से वो रेलवे कहाँ थी, अभी नींद क्यों खुलती है?
बिल्कुल।
और अगर लोगों ने अतिक्रमण किया है तो जो लोग इसके लिए जिम्मेवार हैं, जो आज तक मौन बैठे थे, हाईकोर्ट के आदेश पर अचानक एक्टिव क्यों होते हैं? उनके खिलाफ भी तो कोई कार्रवाई होनी चाहिए। मुझे लगता है कि ऐसे मामलों में ऐसे लोगों पर भी से भी पूछताछ होनी चाहिए, ऐसे लोगों के खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए, ऐसे लोगों पर भी अदालतों को संज्ञान लेना चाहिए कि आप साठ साल सोए रहेंगे और अचानक से एक दिन बुलडोजर की कार्रवाई होगी जब हाईकोर्ट का आदेश होता है अदालत के दखल के बाद।
बिल्कुल प्रभाकर।
तो ये मुझे लगता है कि ये व्यवस्था का दोष है और अदालत को इस पर भी देखना होगा।
हम्म। बिल्कुल, साठ सत्तर सालों से क्या रेलवे को दिखाई नहीं दे रहा था जब लोग यहाँ पर कंस्ट्रक्शन कर रहे थे, बस रहे थे, अचानक से नींद जागी है क्या, नींद से जागे हैं क्या?